Hello Everyone, Welcome to KTP Classes इस वीडियो दे विच अपा पंजाब सबॉडिनेट सर्विस सेलेक्शन बोर्ड दे द्वारा जूनिय ड्राफ्ट में दियां जो पोस्ट आगडियां गियांने इस वीडियो दे विच अपा पंजाब सबॉडिनेट सर्विस सेलेक्शन बोर्ड नूँ अपा की गयाने हैं ठीक है और ट्रिपल एस भी ने इते पोस्ट आगडियां जो के जूनिय ड्राफ्ट में दियां और टोटल जो पोस्ट आने इते हैं तो अपनी है 547 पोस्ट जो कद हाँ ने size 547 पोस्ट जूनिय ड्राफ्ट में दियां पहला था उनुछ चीज जो इते यह न च्छनिया हो की है कि लास्ट डिट्ट तो अपलाई दिस फॉर्म अपलाई करन दो जो लास्ट डिट थोड़ी ओकि नहीं है ता मतलब तुसी 11 फर्बरी 2021 की तो पहला पहला फॉर्म नूँ अपलाई करना ही करना है ठीक है और एथे जिनने भी आई टीए तो पड़े होए बच्चे ने और ना देली बहुत वदिया मौका है सरकारी जॉब लेंड था ठीक है ता ओ बहुत सीरियस होके हूं एथे ते ते donde पॉस्ट क 550 पॉस्ट ने ठीक है मंगा ट्रखी ने चीफ आल इस तो अलवा जो मेकेनिकल हैंatal मकेनिकल जुनियर ड्राफ्ट में ने मेकैनिकल दे लिए सिरफ एक ही डिपार्टमेंट है जो के वाटर रिसोर्स डिपार्टमेंट है और उदे विच ओना दे लिए टोटल 13 पोस्ट आने ठीक है और इते पूरा कैटेगरी दा पूरा इते ब्रेकेज लिखा होया है कि किस तरीके नल क इस कैटेगरी दे विच किन्या पोस्ट आने इस तो लावा सिविल इंजीनियर्स दे लिए सिविल दा जिनना ने भी कोर्स करया होया है आइट यह तो उनना दे लिए बहुत वादिया मौका है जॉब लेंड दा ठीक है जिनने भी डिपार्टमेंट ने देखो जिमें स्व याल्वा वाटरी सौर्स मैंजमेंजबंड अ्डेवलेमंट कॉर्पोरेशन दे विच टोटल बारा पोस्ट आने इस तो अबधा वाटर सप्लाई अंड सेनेटेशन डेशन डेविच टोटल सो अताड़ी पोस्ट आने और इस तो अलावा डाक्तर ल्नी रिकॉर्ड ज टोटल एथे जो सिविल इंजिनियर्स से पोस्टा बांड दिया नों कि निया ने 580 पोस्टान है ठीक है और इस तो अलावा एक चीज जो अपनों इत्य ते आंच रखने हो कि एक पोस्टान दा जो नंबर है एक कदिवी चेंज भी हो सकता है वदाया भी जा सकता है कटाया भ यह मेट्रिक्स है वो किनना है अपना साथे पच्ची हजार ठीक है और इस तो अलावा होर वी जिनने भी एथे अलावंस मिल देने ठीक हो वी यह यह दे भी चैड हो सकते है इस तो अलावा नेक्स्ट है एजुकेशनल क्वालिफिकेशन जो के ए ए अपने लिए देखो जेडेवी सिवल ब्रांच देविच अपलाई कार रहे है ने बचे उनना देली मैट्रिकुलेशन मतलब 10th 10th विद पंजाबी होनी चाहिए और प्लस दो साल दा कोर्स होना चाहिए है सिवल ब्रांच देविच आई टाई था ठीक है आई टाई दा कोर्स होना सेम जो सेम जो एथे क्वालिफिकेशन है और मेकेनिकल देली भी है बस एथे एक पर जो फरक होकी है कि आई टीय दिविच मेकेनिकल दा कोर्स होना चाहिए है ठीक है बाकी 10th विद मैं पंजाबी अपनों एथे ओ एथे भी इसेंशल क्वालिफिकेशन है इस तोलावा जू 30-30 years जा डिपलोमा होना चाहिदा है इन अर्किटेक्टरल असिस्टेंट शेप और किस दे द्वारा रेखेगनाइजड होना चाहिदा है जो भी पंजाब बोड़ आफ टेकनिकल एजुकेशन है ठीक है पंजाब बोर आफ टेकनिकल एजुकेशन ठीक है उस दे द्वारा की होना चाहिदा है recognized होना चाहिदा है ठीक है ओके इस तुलावा जिनने भी अपने junior draftman architecture दे लिए apply कर रहे ने बच्चे ओना दी भी 10th विद पंजाबी होने जरूरी है ठीक है और और एक चीज जो civil branch दे लिए important हो की है civil दे जिनने भी बच्चे ने जो के पंजाब water management पंजाब water resource management पंजाब water resource management और development corporation दे विच अपलाई कर रहे ने ता बिना एक साल दी apprenticeship तो उमेद बारा नो इस असाम में लेई नहीं विचारया जावेगा ठीक है ओके और जिननी भी essential qualifications ने ठीक है essential qualifications ने ओ आखरी मिती जो भी apply करन दी last date है उस last date तो पहलना ओ सारिया essential qualifications हो जाने हैं चाहिए दिया ने ठीक है for example जि मैं माल लो एथे 11 फर्बरी 11 फर्बरी जो है एए अपनी last date है for application ठीक है जिनने भी थोड़े certificates ने ओना दी जो date होनी चाहिए और date की होनी चाहिए 11 फर्बरी तो पहला दी होनी चाहिए ठीक है बाकी नीचे अपने category codes लिखे हो इने ठीक है जिनने भी जो भी तो उसी form पर होंगे उते category code बिल्कुल correct परना है जिमें for example किसी ने backward class दे लिए apply करना है था उसदा category code करना है ओके एस यह अपनी category codes next है next एथे note लिखा होया है जो के important है for ex-servicemen and for sabka 4G ठीक है जो भी army personnel ने ओना दे लिए और ex-servicemen category जो भी इनना categories दे लिए apply कर रहे ने ओना नो यह note एक वरी जुरूर पढ़ना चाहिदा है before applying for the application ठीक है जिमें के for example एथे ex-servicemen category दे लिए लिए लिखिया है कि जो भी ex-servicemen category दे विचो belong कर दा है ठीक है और इसलिए apply कर रहे है form दी ओना दे असामीय का ex-servicemen self उमीदवार विचो पर यह जाण गिया ex-servicemen self उमीदवार उपलबद ना होन धे ex-servicemen dependent उमीदवार विचो पर यह जाण गिया ता पहल़ा priority जो दित्ती जाएगी ओ ex-servicemen self नों दित्ती जावह फिगए इस तो लवा साब का फोजी देले भी जो कंडिशन्स लिखें हो याने आपनों पहला पढ़ लेनी चाहिए याने अभीजन आता विलेबल नहीं ठीकह था उनने डिपार्टमेंट सोसी के डिपार्टमेंट देली अपले करना चांदे हो ओ धी प्रेफरेंस सोसी यहक्तपर नियानए जो भी फोर्म अपलाई करना है ठीकह फोर्म देu विच एक ओप्शन आएगा जिते तुसी प्रेफरेंसेज पर साथ देऊं ठीक है और ओप्रेफरेंसेज तुसी एक तो साथ तक पर नहीं है ठीक है ओके और जो मेकैनिकल और आर्किटेक्चर दे विच अपलाई का रहे हैं ओना देलिए सिर्फ एक इक इक ही डिपार्टमेंट है तो ओ बेसिस्ते होंगे जो के थोड़े लिखती परिख्या देविच मार्क साय ने ठीक है ओधी बेसिस्ते थोनों उत्ति स्लेक्ट करे जाएगा किसी वह डिपार्टमेंट देविच थोड़ी प्रेफरेंस नों उसी तरीक के नट गशिडर करे जागए ठीक है ओके और बाकिये यह थे ओही केस दुबारा लिखिया है कि एपरेंट एपरेंटिशिप होना लाजमी है जो भी बच्चे पब्लिक वाटर रिसोर्स मेनेजमेंट एंड डेवलेमेंट कॉर्परेशन देविच अपलाई कर रहे हैं ठीक है ओके यह देखो यह थे एक का एक्जांपल दिती हु इस तो बाद एक इंपॉर्टन नोट लिखे है जो कि एक सर्विस्में और सापका फॉजी कैंडिडेट्स दे लिए ठीक है जो भी एक सर्विस्में और सापका फॉजी कैंड़िडेट्स अपलाई कर रहे हैं वो इस नोट नो जुरूर पढ़ लेना बिफोर अपलाइंग इस तुलाव अगर कोई भी किसी भी केस दे वेच जो भी केटेगरी वाइज एथे ब्रेकेज किता है जो भी पोस्ट अंदर ठीक है ओ दे विच अगर कोई भी चेंज होंदा है ता ओ नोटेस दे द्वारा वेबसाइट ते अपलोड कर देता जावेगा ठीक है ओके नेक्स्ट ए चीज बहुत इंपोर्टन है सेविल ब्रांच दे विच जेड़े बच्चा ने विच ने ठीक है ता ओथे तुसी खुद डिसाइड करोगे कि तुसी किस डिपार्टमेंट दे विचे जाना जान दे हो ता ओथे तुसी अपनी प्रेफरेंसेज पर सग दे हो जो के थोड़ो जदो तुसी फॉर्म पर होंगे ता उस विच थो नो वो थे ऑप्शन आएगा तुस अप्शन दे विचे तुसी प्रेफरेंसेज पर निया आन है ठीक है और एक तो साथ तक प्रेफरेंसेज दित्ती या जानगे खुछिँगि साध देपार्टमेंट ने जिन्ना दे विचे प्रेफरेंस वाली ऑप्शन नहीं आवेगी ठीक है ता सिविल डिपार्टमेंट्स सिविल डिपार्टमेंट दे जिनने भी स्टूडेंट्स ने उनना देली प्रेफरेंसे जानगी और वह एक तो साथ तक कौन गया ठीक है जिवें के फॉर एक्जांपल दिखुए थे इस टो जो भी प्रेफरींसों था जो भारा चेंज नहीं हो सकनी है ऐसे जो भी त्वील डिपार्टमेंट्स दे विछ अलाइंटमेंट हो वेगी त्वीलिपार्णेंट्स दे विछ अलाउट्मेंट भेगी ओ लिखती परिख्या विचो प्राप्त अंका दे अनुसार होगी ठीक है जो भी थोड़े तुसी माक्स लोगे एक्जाम दे विच उस दे अधा आरते थोनू मेरिट लिस्ट बढ़ा के उस तो बात होनू थोड़ा डिपार्टमेंट मिलेगा ठीक है ओकी इते ओही चीज दुबारा लेखी होई है कि जो भी स्टूडेंट्स या जो भी कैंडिडेट्स जूनियर ड्राफ्टमेंट सिविल ब्रांच दे विच अपलाई कार रहे ने और डिपार्टमेंट पंजाब वाटर रिसोर्स मैनेजमेंट एंड डेवलिमेंट कॉर कोपरेशन दे विच अपलाई कर रहेने और ना दी एक साल दा एप्परेंटिशिप दा कोर्स होना जरूरी है ठीक है okay तो नेक्स्ट इस उमर सीमा ठीक है उमर सीमा बहुत साथ या फिर आप अपा एज लिमिट बहुत साथ ठीक है ता एज लिमिट जो के होनी चाहिए बी सी कंडिडेट्स ने अनुसूची जाती या फिर पच्छडी श्रेणी जिन्हों अपका सी केटेगरी और बी सी केटेगरी बोल दे हैं बैकवर्ड क्लास बोल दे हैं उन्नादी उमर सीमा बातोबाद ब्यारी साल हो वेगी ठीक है और जो भी स्टेट या सेंटर सरकार दे क पाड़ सकते हैं ठीक है और इस तो लावा जो भी फिजिकली चैलेंजड केंडिडेट्स ने आज इननों अंग हींड केंडिडेट्स कहने हा था उन्नादी उमर सीमा संतारी साल हो वेगी इस तो लावा जिनने वीडोस डिवोर्सेस या फिर कोई अधर कैटेगरी आफ मेरे इस किनी है जन्रल कटेगरी देली 1000 रुपेज SCBC और एकनोमिकली वीकर सेक्षन देली 200 रुपे ठीक है उस तो बाद एक सर्विसमेन या फिर डिपेंडेंट देली 200 रुपे और उस तो बाद फिजिकली हैंडिकप्ट देली 500 रुपे ठीक है और एक वार अधा किती फीस पंजाब दे वसनीका नो मिलेगा ठीक है इसलिए श्रेणी अते श्रेणी कोड़ परन समय उमीदवार एक अल्दा त्यान रखेगा ठीक है इस तो लावा राखमा करन दा लाव लेंड दिली पंजाब दा वसनीक होन दा ताजा जारी होया करना पर दॉपस्थ दीवार होना जरूरी कोड़मीगे या फरन दॉप्सिल सर्टिव केट होना जरूरी ही ठीक है और दूमिश्ण ससल्तिवकेट जो है ओंज साल तो पुराना नहीं होना चाहिए אפीध है Une Tag तो इस तो लावा नेक्स्ट है आपनी चोन विधी ठीक है मतलब किस तरीक के नाढ सेलेक्शन होवेगी ताह एक इंपोर्टन चीज जो है ओए है कि मतलब जो भी थोड़ा अब्जेक्टिव टाइप या लिखती एक्जाम होवेगा ठीक है उस दे अदारते थोड़ी कॉमन मे इस अबनार्थ होनों कॉंसलिंग देली या फिर डॉक्मेंट वेरिफिकेशन देली इन्वाइट करे जावेगा ठीक है मैक्सिम्ट थी टाइम्स दे चैंडिडेट्स जिनने अप्लिकेशन जिनने पोस्ट ने और पोस्ट तो थी ताइम्स कैंडिडेट्स होते करे जानगे फॉर्द डॉक्मेंट वेरिफिकेशन ठीक है और उस दे पेसे फिर पोस्ट देली अपलाई करे जावेगा या पोस्ट देली बच्चा नों हायर करे जावेगा ठीक है ज्वाइनिंग करवाई जाएगा ठीक है ओक और एक चीज़ जो इत्य इंपॉर्टन होई ऐसे है कि 40 परशेंट तो कट छिस्वी स्ट देदें और ठीक है ओवर इस एक्जाम दीविछ फेल बनने जावेगा और मतलब मिनीमम पघ्बयक्शन या मिनीमन जो थोड़ी आमार्क्स दी क्वालिफिकेशन है मिनिममम पाशेम म्र्च जो आने रिटन एक्जाम दीविछ उ 0.25% 0.25% negative marking है okay अगर merit merit दे विच दो ऐसे student ने जिनना ये marks बिल्कुल सेम ने ता उस case दे विच date of birth दे हिसाब दिना जिस दी date of birth ज्यादा होगी उस student नो उस candidate नो उस priority दिती जावेगी ठीक है और उस तलावा अगर date of birth भी same हों दिए ठीक है ता उस case दे विच जो भी उथे थोड़ी means essential qualification है essential qualification दे बेशते थे उननो select करे जावेगा ठीक है और अगर essential qualification दे विच भी same marks ने as a condition भी आंदी है ता उस case दे विच फिर metric marks हो थे count करूंगे ठीक है ओके और तिन गोना students नो document verification दे लिए बलाया जावेगा ठीक है document verification दे लिए तिन गोना students नो बलाया जावेगा ठीक है एस अलावा स्लेबस और pattern स्लेबस हाजे तक website अप्लोड नहीं होया है ठीक है ता इसलिए उसी website नो रेगुलर चेक कर दे रहना है यह वेबसाइट है http.slash.sbsb.panjab.gov.in इस site ते उसी regular means check कर दे रहना है ठीक है अपडेट्स चेक कर दे रहने ने और यह थोड़ा स्लेबस अप्लोड होगा ठीक है और online admit card भी थोड़ा एथ ही आएगा ठीक है इसी site ते अप्लोड होगेगा ठीक है ओक नेक्स्ट है apply करन्दी विधी application form नो apply करन्दी ली website ते जाना है ठीक है और website तो ही application form apply होगा offline form नहीं है ठीक है और last date है 11 फर्बरी 2021 ठीक है www.panjab.gov.inside तो तो तुसी application form फिल कर सकते हो ठीक है जदो भी form apply करना है पहला registration होगे है registration तो बात होनो username password generate होगा username password generate होन तो बात तुसी application form submit करना है application form submit करना तो बात तो उनो preferences पुछें जानगी है ठीक है civil engineers जो भी civil branch दे लिए apply कर रहेने उनना तो preferences पुछे जानगी है और जो mechanical और architecture दे लिए apply कर रहेने उनना दे लिए कोई preferences नहीं पुछे जानगी है और जो भी students पंजाब water resource and management and development corporation दे विच अपलाई कर रहेने उनना दे लिए 1 साल दा apprentice होना जुरूरी है ठीक है उस तो बाद जिनने भी होते certificates पुछे जानगे जिवे के passport size photo हस्ताक्षर हो गए ठीक है और जो भी metric दा certificate या कोछी भी जितने भी होते अपने education qualification certificates ने उते ही तुसी upload करने ने ठीक है लिंक आएगा ठीक है तो तुसी fees daily apply कर सकते हो चाहे तुसी offline fees submit कर सकते हो विद्धी help of चलान या फिर तुसी online कर सकते हो ठीक है चलान SBA एदा generate होएगा तो तुसी बैंक दे विच जाके fees submit कर सकते हो और fees submit करना दी last date जो है वो कि नहीं है 15 फरबरी दोहुजार इकी इस तो अलावा जदो तुसी fee submit कर देंदे हो ता थोड़ा application form generate हो जाएगा ठीक है उसनों तुसी download करके save करके रख सकते हो ओदे विच अपनी जिननी भी तुसी detail फिल करी है ठीक है वो load pen ते जदो भी तुसी load pen दी है ता उसनों तुसी देख सकते हो ठीक है जो भी थोड़ा यूजर नेम है पासवर्ड है या सारी चीज़ां थोड़ी application form जो generate हो वेगा ओदे विच थो नों दित्तिया जाएगा ठीक है ओके इस तो लावा है ता उस case दे विच उन्हों अयोग करार दितता जाएगा ठीक है कोई भी अदूरी या गल्त सूचना form दे विच पर ही ता उस case दे विच भी अयोग करार दितता जावेगा ठीक है इस तो लावा अगर जो भी eligibility conditions ने ठीक है उन्हों फुल्फिल नहीं कर रहे है student ता उस case द इस ने कुछ important points ठीक है important points आपा पहला almost discuss कर चुके है ठीक है यह तो सी सारी points एक और form apply करों तो पहला read कर लाने ने ठीक है तो इथे सी आपने complete notification ठीक है आपने पूरी complete notification आपका read कर ली है जिनने भी कि ITI दे students ने या ITI जिनना ने qualify करी हुई है ठीक है ITI दा course जिनना ने करया हुए है civil engineer, mechanical engineer, architectures उन अदली यह बहुत वदिया मौका है government job land दा ठीक है ता तो सी जरूर apply करों next video दे विच आप हम बिलांगे till then thank you